हलो फ्रेंड्स आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है आज के इस वीडियो फ्रेंड्स स्वाइल पर है कि विंटर फ्लावरिंग प्लांट के लिए किस तरह के स्वाइल आप रेडि करें जिसे आपके प्लांट में हेवी फ्लावरिंग भी करें और आपके प्लांट हिल्डी और स्वस्त्र है जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि एक पेरी नियल्स फ्लावरिंग प्लांट होते हैं एक एन्वल फ्लावरिंग प्लांट पेरी नियल्स यानि कि सालों भर खिलने वाला फ्लावर और एन्वल यानि कि साल में एक वार खिलने वाला फ्लावर उनमें से विं विंटर फ्लावरिंग प्लांट के लिए स्वाइल जब भी आप रेडी करें तो कोशिस करें इसमें से 50 परसेंट आप स्वाइल ले सकते हैं स्वाइल या तो आपके गार्डेन स्वाइल हो या तो आपके खेत के मिट्टी इसके अलावा 25 परसेंट के करीब आप काउडंक मिला ले इसमें 25 परसेंट के करीब आप बर्मी कंपोश्ट मिला ले क्योंकि विंटर फ्लावरिंग प्लांट के लिए थोड़े से हेवी फर्टिलाइजर किया वसकता पड़ती है और कुछ कोकोपीट और कुछ सैंड और मैं पेरी नियल्स पर भी बात कर लूँ पेरी नियल्स के लिए जब भी आप स्वाइल तयार करें तो उसमें एक पार्ट के करीब आप स्वाइल ले ले और एक पार्ट के करीब सैंड और एक पार्ट के करीब कंपोश्ट और एक पार्ट के करीब यानि कि हम खाद रखेंगे यानि कि खाद की मातरा थोड़े से हम कम कर देंगे जो भी पेरिनियल्स फ्लावरी प्लांट है उसी में अगर हम खाद की मातरा फटिलाजर की मातरा अगर दुगना कर देते हैं, यानि कि स्वाइल के बराबर, जितने आप स्वाइल ले रहे हैं, उतना है आपको फटिलाजर लेने के बसकता पड़ेगी, विंटर फ्लाविंग प्लांट के लिए, तो इस तरह से अगर आप स्वाइल मिक्सर तयार करते हैं, तो आपके प्लांट में बहु सारे वर्ट्स और बहु सारे कलिया, फूल दिखेंगे, आप चाहें तो इसमें आप थोड़े से नीम खली भी मिक्स कर सकते हैं, मेरे पास अल्रेडी अभी नीम खली नहीं है, इसलिए मैं ही नहीं मिक्स कर रही हूं, आप चाहें तो मिक्स कर सकते हैं, इसी तरह से आ आप विंटर फ्लावरिंग प्लांट के लिए स्वाइल आप रेडी कर सकते हैं थैंक यू